अंकुरित मुंग मोट का पराठा बनाने के लिए हमें चाहिए गेहूं का आठा, अंकुरित मुंग मोट, प्याज, हरिमेच, नमाज, लाल मेच पाउडर, जीरा पाउडर और तेल अब उबले हुए अंकुरित मुंग मोट में हम डालेंगे प्याज, लाल मेच पाउडर, जीरा पाउडर, हरिमेच और नमक, फिर इसे अच्छी तरह मिला लेंगे, यह मसाला पराठे में भरने के काम आएगा आटे की लोई लेकर करीब 3 इंच आकार में बेल लेंगे अब इसमें अंकुरित मुंग मोट का मसाला परकर अच्छी तरह बंद कर लें और इसे हलके हाथ से करीब 5-6 इंच आकार में बेल लें अच्छी तरह बंद कर लेंगे अच्छी तरह में बेल लेंगे झाल झाल गर्म तवे पर इसे दोनों और से घी या तेल लगा कर अच्छी तरह सेख ले झाल झाल कुरकुरा स्वादिश्च सेहत से भरपूर अंकुरित मुग मोट का पराठा तैयार है इसे आप अचार चटनी या दही के साथ खा सकते हैं झाल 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 झाल